नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel GS planet पर। आज हम लोग daily Current Affairs के सीरीज़ में 23 जून 2021 की महत्वपूर्ण खबरों और उन पर आधारित प्रश्नों को हल करेंगे। तो इसी क्रम में देखते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है कि हाल ही में विश्व का तीसरा सबसे बड़ा हीरा खोजा गया है। It is the third largest third largest diamond of world. ठीक है, लार्जेस्ट डायमंड ऑफ वर्ल्ड ये किस देश में पाया गया है? Botswana, South Africa, Russia, Congo Democratic Republic. देखिए ये चारों देश पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा हीरा उत्पादन के नाम से जाने जाते हैं। तो इसमें सबसे ये कहाँ पाया गया है जो तीसरा सबसे बड़ा हीरा है? तो बच्चा ये पाया गया है बोत्सवाना में। कहाँ पाया गया है? बोत्सवाना। बोत्सवाना एक अफ्रीकन कंट्री है, अभी हम देखेंगे। ठीक है, बोत्सवाना में पाया गया है। ठीक, देख लेते हैं न्यूज़ को। एक मिनट, थोड़ा सा स्क्रीन में प्रॉब्लम आ रही है। हाँ ठीक है। Botswana diamond could be world's largest, world third largest diamond. ठीक है, यहाँ पर एक हीरा जो खदान में से निकला है, ये वहाँ के राष्ट्रपति हैं, कौन है इतना जानने की ज़रूरत नहीं है। बस ये समझिए कि इसका जो वज़न है वो एक हज़ार नाइन्टी एट कैरेट का है। ठीक है, देखिए जो हीरे वगैरह का वज़न होता है, उसका मेजरमेंट होता है वो कैरेट में मापा जाता है, क्योंकि उसमें माइक्रो लेवल का भी अगर डायमेंशन में डिफरेंस आता है तो वो उनकी कीमत हज़ारों की आ जाती है, तो इसीलिए कैरेट पे मापा जाता है। ठीक है, एक हज़ार नाइन्टी एट कैरेट पे है, जो कि अब तक ये तीसरा सबसे बड़ा हीरा माना जा रहा है। क्लियर है। दूसरी बात क्या है कि अगर आपसे पूछा जाए कि दूसरा सबसे बड़ा हीरा, तो दूसरा भी बोत्सवाना में प्राप्त हुआ था 2015 में। जो पहला मतलब सबसे बड़ा है, दुनिया का सबसे बड़ा हीरा है, वो 1905 में मिला था। कहाँ पे? वो मिला था साउथ अफ्रीका में। कहाँ मिला था? साउथ अफ्रीका में। जो कलिनन डायमंड है वो दुनिया का सबसे बड़ा, इसका नाम है कुलिनन। क्या नाम है? कुलिनन। मान लो कभी पूछ लिया जाए, वैसे पूछे जाने की संभावना कम है। तो पहला साउथ अफ्रीका में मिला है कुलिनन के नाम से, तीसरा अभी मिला है बोत्सवाना में। क्लियर है। बोत्सवाना के बारे में बात कर लेते हैं। ये रहा बोत्सवाना, जो कि अफ्रीका का एक लैंड लॉक्ड कंट्री है। लैंड लॉक्ड को हिंदी में क्या बोलते हैं? भू आबद्ध। क्या बोलते हैं? भू आबद्ध। भू आबद्ध का मतलब है चारों ओर से लैंड से घिरा हुआ। देखिए यहाँ पर पूरी तरह से इधर नामीबिया, इधर साउथ अफ्रीका, इधर जिम्बाब्वे, इधर जाम्बिया और इधर अंगोला, ये पांच देशों से घिरा हुआ है जो ये पूरी तरह से लैंड लॉक्ड है। बोत्सवाना जो कि यहाँ पर हीरे की बहुत बड़ी खदान है दुनिया में। दूसरा, अगर आपसे पूछा जाए दुनिया में सबसे ज़्यादा हीरा कहाँ उत्पादन होता है, तो कहाँ पर होता है? रूस में होता है सबसे ज़्यादा इस समय। सेकंड में कौन है? बोत्सवाना है। बोत्सवाना एक और चीज़ के लिए जाना जाता है कि बोत्सवाना में एक मरुस्थल है जिसका नाम, एक डेजर्ट है जिसका नाम है कालाहारी। क्या नाम है? ये एग्जाम में कई बार पूछा गया, कालाहारा, कालाहारी, ये काला हीरा। ये देखो मस्त यहाँ से ट्रिक बन गई, कालाहारी से याद रहेगा हीरा, कालाहारी हीरा, समझ में आ रहा है। तो कालाहारी मरुस्थल बोत्सवाना में है, ठीक है, यहीं पर जो है हीरे की खदान भी है, समझ में आ गया। पिछला जो देख लेते हैं, लिस्ट देख लेते हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा उत्पादन हीरा का उत्पादन करने वाले देश कौन से, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो रशिया सबसे बड़ा है, बोत्सवाना सेकंड है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो जो है ये कहाँ पर है, ये अफ्रीका में ही है, ऑस्ट्रेलिया आपको पता ही है, और कनाडा, ये पांच सबसे बड़े देश हैं, ठीक है। कॉन्गो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक का ये देखिए, ये रहा डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, ये कॉन्गो के ठीक बगल है, ये एक, ये भी अफ्रीकन देश है। क्लियर, होपफुली समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं आज का, दूसरा क्वेश्चन, हाल ही में भारत और जापान, ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत और जापान के नौ सेनाओं के बीच में, ये नौ नौसेना ऐसी होती है, वो गूगल टाइप में समस्या आ गई, नौसेनाओं के बीच में यानी नेवी के बीच में ज्वाइंट एक्सरसाइज हुआ है, इसका कोड नेम क्या है। देखिए आपको पता होना चाहिए, दो देशों के बीच में जो ज्वाइंट एक्सरसाइज होती हैं वो तीन तरह की होती हैं, ठीक है, मुख्यतः तीन तरह की होती है। एक होती है नौसेना की, दूसरी होती है आर्मी यानी कि सेना की, थल सेना जिसे बोलते हैं, और चौथी तीसरी होती है वायुसेना। क्लियर है। और चौथी एक होती है स्पेशल फोर्सेस। जो स्पेशल फोर्सेस होती हैं उनके बीच में कभी-कभी जो है जॉइंट एक्सरसाइज होती है। ये जॉइंट एक्सरसाइज करने का मकसद क्या होता है? मकसद एक दूसरे की बेस्ट प्रैक्टिसेस को शेयर करना होता है, साथ ही पूरी दुनिया को संदेश देना है कि हम लोग बहुत ही अच्छे मित्र हैं, एक दूसरे के सपोर्ट करेंगे। क्लियर है। तो भारत और जापान एक नेचुरल पार्टनर है और बीच बीच में सैनिक अभ्यास करते रहते हैं, तो उनका कोड नेम क्या है? तो बहुत सारे लोग बोल रहे होंगे ये आंसर वन होना चाहिए, सहयोग कैजनी, बिल्कुल गलत है। हालांकि ये एक तरह का सैन्य अभ्यास है जो भारत और जापान के ही बीच में होता है, लेकिन इसका कोड नेम जो है नौसेना वाला नहीं है ये, समझ में आया? नौसेना के बीच में जो होता है उसका नाम है जिमेक्स। क्या नाम है? जिमेक्स। नाम से ही लग रहा है जापान इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज। इसका फुल फॉर्म क्या है लिख दे रहा हूँ मैं, Japan India, Japan India maritime maritime exercise. Clear है। ये मैरीटाइम का मतलब होता है समुद्री, जहाँ कहीं भी anything is written written as maritime that means oceanic, समझ में आया, समुद्री। तो भारत और जापान के बीच में ये एक्सरसाइज है। सहयोग काइजिन जो सैन्य अभ्यास है ये भी भारत और जापान के बीच में ही होता है, लेकिन ये वहाँ के दोनों के कोस्ट गार्ड जो हैं, कोस्ट गार्ड समझते हैं आप लोग, तट रक्षक बल जो है वहाँ की, उन दोनों के बीच में है। देखिए नेवी का काम कुछ और होता है, कुछ और होता है, और कोस्ट गार्ड का काम कुछ और है। कोस्ट गार्ड का काम क्या है? सीधे सीधे क्या करना है, जो सागरी सीमा होती है उसको गार्ड करना। गार्ड करना मतलब चौकसी करना कि कहीं से कोई घुस ना जाए। और नौसेना का काम है अगर कोई युद्ध होता है तो वो युद्ध को युद्ध को कंडक्ट करेंगे, समझ में आया, डिफेंस करेंगे। क्लियर है? तो डिफेंस फोर्सेस हैं, ये पेट्रोलिंग फोर्सेस हैं। क्लियर है? तो कोस्ट गार्ड दो दोनों के देशों के बीच के हैं। तटरक्षक बल जो है उनका उनका जो बीच में उसका कोड नेम है सहयोग कैजनी, और नौसेना का यानी नेवी का क्या है, जिमेक्स है। क्लियर है? अच्छा, ये जो और भी कोड नेम लिखे हुए हैं यहाँ पर, इसका मतलब भी देख लेते हैं। मालाबार, मालाबार आपको पता होना चाहिए, इसमें चार देश, इसमें चार देश जो है पार्टिसिपेट करते हैं। भारत और जापान तो करते ही करते हैं, इसमें ऑस्ट्रेलिया और यूएस भी करती हैं। तो चार देशों की क्या नेवी यानी नौसेना करती है, उसका नाम है मालाबार। और वरुण किसका है? वरुण भारत और फ्रांस के बीच में, ठीक है, ये भी नौसेना है। क्लियर है वरुण, ठीक। आगे देखते हैं, ये न्यूज़ पढ़ लीजिएगा। तीसरा क्वेश्चन आज का, the seven sins of being a mother पुस्तक के लेखक कौन? सेवन सिन माने होता पाप, मतलब माता बनने के आ, माता होने के साथ जो पाप हैं वो उनके बारे में ये डिस्कस करती है पुस्तक। हालांकि ये एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन हो सकता है, कटाक्ष के रूप में, ये व्यंग के रूप में ये पुस्तक लिखी गई हो, मैंने नहीं पढ़ा है। पुस्तक के लेखक कौन है? ताहिरा कश्यप, आयुष्मान खुराना, कार्तिक आर्यन या मनोज वाजपेयी। सही आंसर क्या है? ताहिरा कश्यप, जो कि आयुष्मान खुराना की क्या है, पत्नी है, इन्होंने ये पुस्तक लिखी है the seven sins of a being mother. ठीक है, ये उनका तस्वीर है, ये आप पढ़ लीजिएगा, फादर्स डे पर इन्होंने लिखा था। ठीक है, चौथा क्वेश्चन आज का है कि हाल ही में किसे डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया के द्वारा, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, अब इसके बारे में देखेंगे, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया के द्वारा forest front line heroes ambassador बनाया गया, किसे बनाया गया है? शिखा चौधरी जी, पूजा सुब्रमण्यम, उपासना कामिनेनी और रोमिला बजाज। सही आंसर क्या है? थर्ड, उपासना कामिनेनी। क्लियर है? ये क्या है देखो, पहले थोड़ा न्यूज़ देख लेते हैं। उपासक Upasana Kamineni named ambassador of forest front line heroes at W W F India. ठीक है, तो ये हैं कौन, क्यों इनको अवार्ड दिया गया, ये भी देख लेते हैं। उपासक कमिने कमिनेनी जो हैं ये डायरेक्टर हैं किसकी? अपोलो हॉस्पिटल। अपोलो हॉस्पिटल आप लोग को पता होना चाहिए कि भारत की सबसे बड़े हॉस्पिटलों में से एक है, सबसे बड़े हॉस्पिटल्स में से एक है, जैसे फोर्टिस है, मेदांता है, वैसे अपोलो है। ठीक है, और इनको जो है ambassador of forest front line heroes के अवार्ड से सम्मानित किया गया है, किसके द्वारा? डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया के द्वारा, with the aim to appreciate the efforts of front line workers in hospital and in the wild life protection. Actually ये फ्रंट लाइन वर्कर हैं। फ्रंट लाइन वर्कर मतलब इस समय कोविड में आपको पता ही चल रहा है, फ्रंट लाइन वर्कर का मतलब होता है जो सामने से डिफेंड करता है उसे फ्रंट लाइन वर्कर कहा जाता है। तो हॉस्पिटल में भी ये काम करती है, हॉस्पिटल के साथ साथ ये जो है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन में भी इनका योगदान रहा है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन मतलब वाइल्ड लाइफ का मतलब होता है वन्य जीव, तो जो वन का जीवन है, वन में जो जीवन मतलब वहाँ के पौधे हैं, वहाँ के जो जानवर हैं, उनको सुरक्षित कैसे रखा जाए, इसे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन कहा जाता है। तो दोनों क्षेत्र में इनका योगदान रहा है। इसी इसी योगदान को सराहना करते हुए डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया ने इनको अवार्ड दिया है। क्लियर है। अब डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया देख लेते हैं। अच्छा, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ पहले समझते हैं, ये क्या है? World wide fund for nature, इसका फुल फॉर्म है world wide fund for nature, ठीक है, ये फुल फॉर्म है। Is an international non government organisation, ये गैर सर, गैर सरकारी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसका गठन कब हुआ था? 1961 में। That works in the field of wilderness preservation. कहने का मतलब वन्य जीव, जो वन्य जीव मतलब समझ रहे हो कि वन्य जीव हमेशा पर्यावरण ही नहीं होता, पर्यावरण तो बहुत बड़ा कंसेप्ट है, पर्यावरण का एक हिस्सा होता है वन्य जीव। वन्य जीवन का मतलब होता है जो जंगल में जो जीवन है, जंगल में जीवन यानी जो पौधे हैं वहाँ के और वहाँ का जो, जो जानवर हैं, उन सबको सुरक्षित कैसे रखा जाए ह्यूमन इंटरफेरेंस से, क्योंकि दोनों को खतरा, पौधों को भी, वनस्पतियों को भी और जानवरों को भी, दोनों को खतरा, खतरा किससे होता है? मनुष्य से खतरा है। तो कैसे उनको रोका जाए, कैसे ये इस चीज़ को और आगे बढ़ाया जाए, तो इसको लेकर ये संस्था काम करती है पूरी दुनिया में। तो इसकी एक ब्रांच है जो इंडिया में है, उसका नाम होगा W W F India. Clear है। एग्जाम में क्या पूछेगा, ये पूछा जाता है, निश्चित तौर पर पूछा जाता है। इसका फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है, फुल फॉर्म के साथ साथ कब गठन हुआ था 1961 में, और इसका हेडक्वार्टर ये इंपॉर्टेंट है, ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। कहाँ पे है? ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। कभी कभी इसका लोगो भी पूछ लिया जाता था, लोगो में क्या है इसका? बियर है। कौन है? बियर। बियर मतलब क्या होता है? भालू। भालू इसका तो पोलर बियर दिख रहा है आपको, ये बियर है, आई थिंक पोलर नहीं है, ये ब्लैक लिखा हुआ था, ये बियर ही है। तो बियर के रूप में इसका लोगो है। इसका काम क्या है पूरे दुनिया में वर्ल्ड लाइफ, वाइल्ड लाइफ को सुरक्षित रखना। तो wild, world wide fund for nature इसका नाम है, और इसने अवार्ड दिया किसको? उपासना कामिनेनी को। क्लियर है, समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन पांचवा आज देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस यानी United Nations public service day कब मनाया जाता है? 20 जून, 21 जून, 22 जून और 23 जून। तो इसका सही आंसर क्या है? 22 जून को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 22 जून को, एवरी सॉरी 23 जून को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 23 जून को मनाया जाता है ना, ट्वेंटी थर्ड जून। 21 जून को क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। 21 जून को ही क्या मना? अंतर्राष्ट्रीय म्यूजिक डे। म्यूजिक डे का मतलब संगीत दिवस भी मनाया जाता है। क्लियर है? हाँ, तो देख लेते हैं United Nation public service day. देखो हर साल 23 जून को ये विश्व स्तर पर मनाया जाए। यह दिन विकास प्रक्रिया में सार्वजनिक सेवा की योगदान, सार्वजनिक सेवा, पब्लिक सर्विस, पब्लिक सर्विस का मतलब जो कुछ भी सर, जो पब्लिक सर्विस का मतलब होता है जो ऐसी सर्विस जो राज्य के द्वारा नागरिकों के लिए की जाती है उसे पब्लिक सर्विस कहा जाता है। जैसे भारत सरकार आपको फ्री में जल उपलब्ध करा रही है, बिजली उपलब्ध करा रही है, कुछ भी जो फ्री में उपलब्ध कराती है उसे पब्लिक सर्विस कहा जाता है। तो राज्य के द्वारा नागरिकों के लिए जो सेवा दी जाती है उसे पब्लिक सर्विस कहा जाता है या सार्वजनिक सेवा कहा जाता है। क्लियर है? तो इसको और ज़्यादा प्रमोट करने के लिए ये मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 23 जून को। आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं।
हाल ही में माव्या सूदन ने भारतीय वायुसेना में फाइटर पायलट बनने के रूप में इतिहास रचा है। वह किस राज्य के हैं? एक चीज़ समझिए, ये माव्या सूदन जी हैं, जिस राज्य से संबंधित उस राज्य की ये पहली फाइटर पायलट बनी है, तो ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है। सही आंसर क्या है इसका? जम्मू एंड कश्मीर, जो कि एक यूनियन टेरिटरी है। क्या है? Union territory Jammu and Kashmir, उसकी ये क्या बनी है? फाइटर पायलट बनी है। देख लीजिए, ये न्यूज़ है उसका कि जम्मू कश्मीर जिले के रहने वाली तेईस साल की माव्या सूदन ने इतिहास रच दिया। वह भारतीय वायुसेना बतौर फाइटर पायलट शामिल होने वाली जम्मू कश्मीर की पहली महिला बन गई, इसलिए इंपॉर्टेंट है। माव्या ने पिछले साल ही यूएस सेना के वायुसेना की प्रवेश परीक्षा पास की थी। वह आईएफएम में शामिल होने वाली बारहवीं महिला अफसर और फाइटर पायलट के रूप में, बाकी वही है डेकोरेटिव चीज़ें हैं, देख लेते हैं। जम्मू कश्मीर अभी इस समय चर्चा में ज़्यादा चल रहा है क्योंकि अभी प्राइम मिनिस्टर ने कल जम्मू कश्मीर के जो राजनीतिक दल है उनके साथ एक बैठक करने वाले हैं, क्योंकि वहाँ पर डेलिमिटेशन यानी परिसीमन क्या होगा। जैसे परिसीमन का मतलब नए तरीके का वहाँ पर अब जो है लोकसभा विधानसभा की सीटें फिर से रीऑर्गेनाइज होंगी। री रीऑर्गेनाइज होने के बाद क्या उसका कंडीशन होना चाहिए, कितनी सीट होनी चाहिए, ये सारी चीज़ों को लेकर चर्चा होगी। पीएम ने बुलाया, बहुत इंपॉर्टेंट बैठक है। एक और इम्पॉर्टेंट बात क्या है कि जम्मू कश्मीर एक राज्य हुआ करता था। पाँच अगस्त उन्नीस दो हज़ार उन्नीस को तीन सौ सत्तर को रिपील कर दिया गया। धारा तीन सौ सत्तर रिपील करने के बाद जम्मू कश्मीर का स्पेशल स्टेट का जो दर्जा था वो ख़त्म हो गया पूरी तरह से। अब वो एक यूनियन टेरिटरी के रूप में है। यूनियन टेरिटरी, लेकिन उसको यूनियन टेरिटरी इस तरह से है, संघीय शासन, संघ शासित प्रदेश इस तरह से कि वहाँ पर अभी भी असेंबली है। असेंबली का मतलब है विधानसभा, तो विधानसभा है तो विधानसभा अगर है तो वहाँ चुनाव होंगे, चुनाव होंगे तो मुख्यमंत्री होगा। तो इस तरह से अभी व्यवस्था होनी है। इसी को लेकर प्रधानमंत्री के साथ चर्चा होगी, उस पर नज़र बनी रहेगी। कुछ अच्छा ऐतिहासिक निर्णय लिया जाता है तो उसे मैं डिस्कस जरूर करूंगा। क्लियर है? अभी के लिए इतना समझ, जम्मू कश्मीर की राजधानी आपको पता होनी चाहिए श्रीनगर है। ये समर कैपिटल होती है और विंटर कैपिटल क्या है उसकी? जम्मू है। और वहाँ के एलजी लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा। कौन है? मनोज सिन्हा जी हैं। ठीक है, मनोज सिन्हा जी वहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। तो आज इतना ही जो है, कल आगे और देखते हैं और जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे कल हम वीडियो में लेकर आएंगे। अगर कोई डाउट है तो प्लीज़ आप कमेंट करिएगा और pdf हमेशा की तरह आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में link में मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही मित्रों, थैंक यू ऑल।